Hello students, welcome, good evening. I hope you are all doing good. तो स्टूडेंट्स, आज की हमारी इस क्लास में हम लोग कवर करेंगे current affairs for the date of second of December 2022। काफ़ी स्टूडेंट्स इंटरेस्टिंग क्लास रहेगी, बहुत ही इंपॉर्टेंट कुछ न्यूज़ थी जो आज मैं आपके साथ यहाँ डिस्कस करूँगा। एक बार मैं जल्दी से क्लास की ऑडियो वीडियो को चेक कर लूँ। ठीक है सुन, मेरी तरफ से तो क्लास की ऑडियो वीडियो बिल्कुल ठीक है। ठीक है, तो सबसे पहले देखते हैं स्टूडेंट्स हमारी आज की क्लास का स्ट्रक्चर। वो कौन सी फाइव न्यूज़ है जो हम डिस्कस करेंगे। हर न्यूज़ के बाद एक एक क्वेश्चन जो उसी न्यूज़ के ऊपर बेस्ड होगा उसको भी हम डिस्कस करते चलेंगे। ठीक है, ठीक है स्टूडेंट्स, आज की फर्स्ट न्यूज़, इंडिया ने एज्यूम कर दी है monthly rotating presidency of UN Security Council. तो हमको हमारी जो, वैसे आपको मैं बताऊं इस टाइम पे इंडिया की नॉन परमानेंट मेंबरशिप चल रही है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में, ये दो साल की होती है। इस दो साल में पहले भी हम एक बार यूएन एससी के अ, जो प्रेसिडेंसी इंडिया को मिली, अब दूसरी बार मिली, एक महीने के लिए मिलती है, ये कंट्रीज़ के बीच में रोटेट होती रहती है। ठीक है, मैं आपको बताऊंगा कि पिछली बार जब हमको प्रेसिडेंसी मिली थी वो कब मिली थी, क्या-क्या टॉपिक्स पे हमने डिस्कशन करवाई। आप ये कह सकते हो जिसके पास प्रेसिडेंसी है ना उसके पास ये पावर है कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में किन टॉपिक्स पे बात होगी। तो पिछले बार हमने क्या डिस्कशन करवाई, इस बार क्या डिस्कशन होगी, ये सब समझ लेते हैं। नागालैंड ने सेलिब्रेट किया अपना sixtieth statehood day first of December 2022 को, और साथ ही वहां पर एक बहुत बड़ा फेस्टिवल भी शुरू हो गया, उसके बारे में भी जानेंगे। स्पोर्ट्स अवार्ड्स, तो हमारी कंट्री में recently national sports awards announce किए गए, कौन-कौन से अवार्ड्स होते हैं, किन किन एथलीट्स को दिए गए, ये समझ लेंगे। फोर्थ न्यूज़ बड़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने अनाउंस किया है लॉन्च ऑफ डिजिटल रूपी। देखो वैसे तो नवंबर में भी इसको शुरू किया गया था, पर आप कह लो पब्लिक के लिए दिसंबर में फर्स्ट ऑफ दिसंबर से जो डिजिटल रूपी है उसका, आ, उसका आप कह लो अवेलेबिलिटी पब्लिक के लिए शुरू की गई, और अभी भी बहुत सिलेक्टेड एरिया में, ऐसे नहीं कि डिजिटल रूपी आप यूज़ कर सकते हो। अभी क्या है डिजिटल रूपी, थोड़ा कॉम्प्लेक्स है, पर मैं कोशिश करूंगा आपको समझाने की क्यों डिजिटल रूपी आ रहा है, इससे क्या फ़ायदा होगा, किसको फ़ायदा होगा, सब कुछ समझेंगे। क्या ये क्रिप्टो करेंसी, ये भी एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है, इसको भी समझेंगे। ठीक है, आज की last news, Ministry of Statistics and Programme Implementation ने रिलीज किया इंडिया का economic growth data for the second quarter. ठीक है, तो फाइनेंशियल ईयर 2022-23 का सेकंड क्वार्टर, मतलब फर्स्ट क्वार्टर था अप्रैल मई जून, सेकंड था जुलाई अगस्त और सितंबर। तो ये जुलाई अगस्त सितंबर जो निकले अभी, उसमें इंडिया की जीडीपी ग्रोथ क्या रही उसके बारे में जान लेंगे। ठीक है, I hope आपको न्यूज़ के टॉपिक्स क्लियर हो चुके हैं। शुरू करते हैं स्टूडेंट्स आज की हमारी क्लास को। Hello Priyanka, welcome, good evening. सबसे स्टूडेंट्स बात करते हैं मेरे बारे में। मेरा नाम है Abhinav Joshi, चार साल से बाजार टाइम से मैं स्टूडेंट्स को current affairs, static affairs, financial affairs की तैयारी करवा रहा हूँ वेरियस गवर्नमेंट एग्जाम्स के लिए। शुरू करते हैं स्टूडेंट्स हमारी आज की इस क्लास को। Let's start.
चलते हैं हमारी फर्स्ट न्यूज़ पे। तो ऐसा दिखता है UNSC, United Nation Security Council. ये यूएनजीए से बहुत अलग है क्योंकि उसमें 193 मेंबर्स है, इसमें सिर्फ 15 मेंबर्स हैं, उसमें से भी 5 परमानेंट होते हैं, बाकी के जो 10 है वो चेंज होते रहते हैं। दो-दो साल की, अ, अ, आपके लो मेंबरशिप मिलती है, ठीक है। तो परमानेंट तो वहीं बैठे रहेंगे, बाकी कंट्रीज 2 साल के लिए आती हैं, फिर उनको अपनी जो जगह उसको खाली करना होता है, कोई और आता है, ठीक है। फर्स्ट ऑफ दिसंबर से इंडिया ने, अ, क्या बोलेंगे, इंडिया को वापस मिल चुकी है। तो हमने वैसे यूएन की यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की प्रेसिडेंसी अगस्त में भी संभाली थी, अगस्त 2021 में भी हमको ये प्रेसिडेंसी मिली थी। अब ये प्रेसिडेंसी हमको मिली है दिसंबर 2022 में, और 2022 मतलब हमारी जो 2 साल की टर्म है 21-22 की, ठीक है। तो इसके बाद हमारी जो नॉन परमानेंट, अ, अ, मेंबरशिप है यूएनएससी की वो भी खत्म हो रही है इंडिया की, ठीक है। फर्स्ट ऑफ दिसंबर इंडिया ने एज्यूम करी monthly rotating presidency UN Security Council की फॉर द सेकेंड टाइम। तो 2 साल में दूसरी बार हमको मिल रही है, पहली बार कब मिली मैंने आपको बता दिया। फर्स्ट दिसंबर को वैसे एक और इंपॉर्टेंट चीज़ हुई, हमने जो जी ट्वेंटी की चेयरमैनशिप है वो भी इंडिया को मिल गई। तो वैसे तो सेरेमनी वो इंडोनेशिया में हो गई थी जब जोको विडोडो ने वो एक हैमर इंडियन प्राइम मिनिस्टर को पकड़ाया, पर एग्जैक्टली जो चेयरमैनशिप ट्रांसफर होती है वो नवंबर के बाद होती है। तो थर्टीएथ नवंबर तक इंडोनेशिया की थी, फर्स्ट ऑफ दिसंबर से जी ट्वेंटी की चेयरमैनशिप हमको मिल गई है। फर्स्ट ऑफ दिसंबर 2022 से लेकर थर्टीएथ नवंबर 2023 तक ये मेंबरशिप हमारे पास रहेगी। फर्स्ट ऑफ दिसंबर 2023 को ये मेंबरशिप हम आगे ब्राजील को दे देंगे, ठीक है। आई होप आप समझ पाए, ठीक है। फर्स्ट ऑफ दिसंबर इंडिया ने एज्यूम मतलब कंटिन्यू करी अपनी मंथली रोटिंग, रोटेटिंग प्रेसिडेंसी। तो ये जो भी 15 मेंबर्स होते हैं ना उनमें ट्रांसफर होती रहती है प्रेसिडेंसी, ठीक है। तो हमारे पास पिछले 2 सालों में दूसरी बार आई है, पहली बार आई थी अगस्त के महीने में, ठीक है, ठीक है। तो हम देखो यूएनएससी इसका तो काम ही है दुनिया में सिक्योरिटी के ऊपर बात करना, और ऊपर से प्रेसिडेंसी मिल गई इंडिया को, और इंडिया इस टाइम पे दुनिया में सबसे ज़्यादा ओपनली टेररिज्म के अगेंस्ट बात करता है। तो दो चीज़ें साथ में जुड़ गई, दोनों चीज़ें टेररिज्म के अगेंस्ट है। तो यहाँ जो भी मीटिंग्स वगैरह होंगी सब एंटी टेररिज्म के ऊपर होंगी। तो एक हाई लेवल ओपन डिबेट रखी जाएगी on the maintenance of international peace and security, new orientation for reform, multilateralism, ठीक है। इसको नॉर्म्स बुलाया जाएगा, नॉर्म्स। तो एक तो ये मीटिंग होगी, फिर इसके अलावा एक और मीटिंग होगी जिसका थीम होगा threats to the international peace and security caused by terrorist acts, ठीक है। ये इंडिया रखेगा। तो हम लोग हमेशा ही ऐसे करते हैं, ये जो यूनाइटेड नेशन में टेररिज्म के अगेंस्ट जो भी बड़ी मीटिंग्स होती है ना, हमेशा इंडिया ही प्रपोज करता है। यूनाइटेड नेशन में जैसे आपको पता होगा काफ़ी सारे ऑर्गन्स हैं। जब 1945 में यूएन को बनाया गया था, इसके 6 प्रिंसिपल ऑर्गन्स हैं। मैं आपको पहले ऑर्गन्स दिखाता हूँ। तो ये यूनाइटेड नेशन के ऑर्गन्स बनाए गए थे। ऑर्गन्स मतलब सबसे इंपॉर्टेंट बॉडीज, ठीक है। जैसे आप, आपको इसमें यूनेस्को, यूनिसेफ नहीं दिखेगा, वो ऑर्गन्स नहीं है। यूएन के ऑर्गन्स होते हैं general assembly, security council, economic and social council, trusteeship council, international court of justice और सेक्रेटरीट, ठीक है। ये यूएन के ऑर्गन्स है। आज इसमें से सबसे इंपॉर्टेंट क्या बचे हैं? जनरल असेंबली, सिक्योरिटी काउंसिल, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस भी थोड़ा बहुत इंपॉर्टेंट बचा है और सेक्रेटरीट भी इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। तो 6 में से आज 3 इंपॉर्टेंट बचे और 3 इतने इंपॉर्टेंट नहीं रहे, ठीक है।
सिक्योरिटी काउंसिल के पास जो सबसे बड़ी पावर है वो यही है कि इनके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है कि दुनिया में ना शांति बना के रखो। अब कैसी शांति है वो तो चलो आप देख ही रहे हो क्या हो रहा है, ठीक है। तो यूएन बहुत अच्छे से तो काम कर नहीं पा रहा, पर चलो एक ही दुनिया में ऑर्गेनाइजेशन है जिसका काम है पीस मेंटेन करने का, वो यूएनएससी है, ठीक है। तो यहाँ पर बताया गया ऑर्गन्स ऑर्गन्स के बारे में। देखो ये ना यहाँ लिखा हुआ है कि एक ऑर्गन है यूएनएससी और बाकी के पांच ऑर्गन्स मैंने वैसे आपको अगली स्लाइड में भी दिखाए, ठीक है। UNGA, trusteeship council, economic social council, international court of justice और सेक्रेटरीट। कई लोगों को ये नहीं पता होता ICJ international court of justice जो द हाग नीदरलैंड्स में, वो भी असल में यूएन का एक प्रिंसिपल ऑर्गन है, ठीक है। यूएनएससी और UNGA, United Nation Security Council और यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली, ये लोग मिलकर इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जो जजेस जाते हैं ना दुनिया भर से, वो इन दोनों ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा अप्रूव किए जाते हैं, ठीक है। अब यूएनएससी जहां पर इंडिया को चेयरमैनशिप मिली है, पंद्रह मेंबर्स होते हैं, पांच परमानेंट, दस नॉन परमानेंट। पांच परमानेंट मेंबर्स तो हमको पता ही है जिन्होंने वर्ल्ड वॉर टू में एलाइज से जीत लिया था, China, France, Russian Federation, UK, US. सोचो दुनिया में शांति मेंटेन करना किस पर रिस्पॉन्सिबिलिटी है? चाइना पे, रशिया पे, यूएसए पे, यही तो ज़्यादातर वॉर्स में इन्वॉल्व है, तो इनको तो आपने रिस्पॉन्सिबिलिटी दी हुई है, ठीक है। अब पांच तो परमानेंट हो गए, जो दस नॉन परमानेंट है वो कैसे चूज किए जाते हैं? फाइव फ्रॉम अफ्रीका या एशियन स्टेट्स, तो पांच अफ्रीका एशिया से होने चाहिए, एक ईस्टर्न यूरोप से आना चाहिए, दो लैटिन अमेरिका से आने चाहिए, दो आने चाहिए वेस्टर्न यूरोप, और बाकी जो दुनिया बच गई। इस तरह से रीजन्स के हिसाब से ये मेंबर्स को उठाते रहते हैं। जैसे जो भी इंडिया रिप्रेजेंट कर रहा है एक नॉन परमानेंट मेंबर की तरह, तो हम ये वाली से आए हैं, पांच जो अफ्रीका और एशिया से आते हैं, ठीक है। I hope आप इस चीज़ को समझ पाए, ठीक है। ये भी मैंने आपको दिखा दिया और I hope आपको ये समझ में लगा कि इंडिया को असल में मिला क्या। यूएनएससी की प्रेसिडेंसी जो हर महीने चेंज होती है, दिसंबर में के महीने में इंडिया के पास रहेगी। जिसको भी प्रेसिडेंसी मिलती है उसके बाद जो सबसे बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो ये होती है कि वो किन टॉपिक्स पे डिबेट वगैरह होगी वो डिसाइड कर सकता है, ठीक है। यहाँ पर आपसे क्वेश्चन पूछता हूँ, क्वेश्चन है आ, क्या क्वेश्चन पूछा आपसे, यूनाइटेड नेशन से जुड़ा हुआ ही क्वेश्चन पूछना चाहता था मैं आपसे। चलो आप ये बता दो, ठीक है, आप ये बता दो जो यूएन का प्रीडिसेसर है उसका नाम क्या है, वो बना क्यों था और वो खत्म क्यों हो गया, ठीक है। काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन है, पर आप जितना कॉम्पेयर करके लिख सकते हो लिख दो। यूएन से पहले कौन सी बॉडी थी, रीजन क्या था उसके बनने का और उसका खत्म होने का क्या रीजन था, ठीक है। कोशिश करना थोड़ा बहुत लिखो, कोई ना इतनी सुस्ती नहीं डालते, थोड़ा लिखो, इससे समझ लगेगा मुझे कि आप लोगों को चीज़ें क्लियर है कि नहीं क्लियर है। हम चलते हैं अपनी सेकंड न्यूज़ पे, ठीक है। इंडिया की एक स्टेट ऑलमोस्ट अगर आप देखो सबसे आपको नॉर्थ ईस्ट में जाकर मिलेगी, नागालैंड। बहुत ही यूनिक कल्चर, बहुत ही यूनिक एथनिसिटी, ठीक है। नागालैंड ने सेलिब्रेट किया अपना सिक्सटीएथ स्टेटहुड डे। तो स्टेटहुड डे जैसे ये फर्स्ट ऑफ दिसंबर को सेलिब्रेट करते हैं, तो किसी एक साल में फर्स्ट ऑफ दिसंबर को नागालैंड को स्टेट बना दिया गया था। सिंपली ये होता है स्टेटहुड डे, ठीक है, ठीक है। तो स्टेटहुड डे ऑल्सो मार्क, तो इनकी स्टेटहुड डे के साथ इनका हॉर्नबिल फेस्टिवल जो नागालैंड के लिए, वहाँ के लोगों के लिए सबसे बड़ा फेस्टिवल है, वो भी शुरू हो चुका है, ठीक है, ठीक है। नागालैंड को फॉर्मली रिकॉग्नाइज किया गया था इंडिया की एक सेपरेट स्टेट फर्स्ट ऑफ दिसंबर 1963। अभी सेपरेट स्टेट का क्या मतलब है, पहले किसी और स्टेट के साथ जुड़ी हुई थी, पर फर्स्ट ऑफ दिसंबर 1963 को इसको एक प्रॉपर अलग से इसको स्टेट बना दिया गया, इसकी कैपिटल डिक्लेयर की गई Kohima. State of Nagaland act 1962 को असल में पार्लियामेंट के द्वारा बनाया गया था और उसके थ्रू नागालैंड को स्टेटहुड दिया गया। जब इंडिया इंडिपेंडेंट बना 1947 में, नागा टेरिटरी वैसे पार्ट थी असम का। पहले आपको पता है नॉर्थ ईस्ट में बेसिकली असम ही होता था, बहुत सारी स्टेट्स तो असम से निकली, ठीक है, जैसे अरुणाचल प्रदेश भी असम से निकला है। पर फिर जब ये असम का पार्ट होता था, यहाँ पर काफ़ी स्ट्रॉन्ग मूवमेंट छिड़ी, ठीक है। जो नागा लोग थे वो चाहते थे कि नहीं उनके पास खुद की स्टेट हो, वहाँ वो खुद से मतलब उनके पॉलिटिशियंस हो, वो मतलब अलग से असम से अलग चाहते थे, ठीक है। 1957 में Naga hills region of Assam और Tuensang frontier division of the north east, इनको साथ में लेकर आया गया एक सिंगल यूनिट में, और इसको इंडियन गवर्नमेंट ने खुद एडमिनिस्टर करना शुरू किया। 1960 में डिसाइड कर लिया गया कि नागालैंड को एक अलग से स्टेट बना दिया जाएगा। नागालैंड को 1963 में स्टेटहुड मिल गया और 1964 में फाइनली जाके यहाँ एक इलेक्टेड गवर्नमेंट को बिठा दिया गया। तब से नागालैंड की जो सरकार है वो अपनी स्टेट को चला रही है, ठीक है। तो अगर आप देखो यही तो फेडरलिज्म होता है, यही तो डेमोक्रेसी होती है कि लोगों, लोग नहीं खुश थे किसी और स्टेट के अंदर, उनको वहाँ की लीडरशिप नहीं अच्छी लगती थी तो अलग से स्टेट बनाया गया। कुछ देर तक सेंटर ने संभाला, फिर सेंटर ने वहाँ पर इलेक्शन कंडक्ट करा के गवर्नमेंट बना दी, ठीक है। तो इसी तरह से फेडरलिज्म या डेमोक्रेसी ऐसे ही काम करती है। आप ये नहीं कह सकते कि नहीं तुमको दिल्ली से चला जाएगा, वो नहीं हो सकता, ठीक है, ठीक है। तो हॉर्नबिल नाम से ना दो चीज़ें मतलब, अ, समझ में आती है। एक तो हॉर्नबिल फेस्टिवल, तो एनुअल फेस्टिवल जिसको फर्स्ट से लेकर टेंथ ऑफ दिसंबर तक सेलिब्रेट किया जाता है, स्पेसिफिकली नागालैंड में, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट फेस्टिवल है, बहुत कलरफुल, कलरफुल फेस्टिवल है। फिर एक हॉर्नबिल बर्ड भी होता है, इंडिया के नॉर्थ ईस्ट में काफ़ी पाया जाता है। Hornbills are a family of bird found in tropical and sub tropical African, Asian and Malaysian, ठीक है, ठीक है, ठीक है। बाकी ऐसा दिखता है हॉर्नबिल बर्ड, ये भी काफ़ी पाया जाता है नॉर्थ ईस्ट में, ठीक है। यहाँ पर मैं आपसे क्वेश्चन पूछूं, उससे पहले चलते हैं अपनी फर्स्ट न्यूज़ पे। तो मैंने आपसे पूछा था कि यूएन का प्रीडिसेसर, प्री होता है आपसे पहले, सक्सेसर आपके बाद। प्रीडिसेसर था लीग ऑफ नेशंस, इसको बनाया गया था वर्ल्ड वॉर वन के बाद ताकि वर्ल्ड वॉर टू ना हो पाए, पर क्योंकि ये वर्ल्ड वॉर टू नहीं रोक पाया इसलिए इसको खत्म करके यूनाइटेड नेशन बना दिया गया था वर्ल्ड वॉर टू खत्म होने के बाद। बिल्कुल बिल्कुल से सुष्मिता, बिल्कुल से प्रियंका, ठीक है। यहाँ पर भी आपसे क्वेश्चन पूछता, चलो इंडिया का मैप आया बहुत टाइम के बाद, इंडिया के मैप से जुड़ा हुआ क्वेश्चन पूछ लेता हूँ। अ, क्या क्वेश्चन पूछे आपसे, क्वेश्चन है कि हम्म, ठीक है, क्वेश्चन है।
क्वेश्चन है, इस मैप को देख के उस स्टेट के बारे में बताओ जिस स्टेट के पास एक डोमेस्टिक बॉर्डर है, एक इंटरनेशनल बॉर्डर है बस। तो डोमेस्टिक बॉर्डर मतलब वो किसी और इंडियन स्टेट के साथ बॉर्डर शेयर करती है, और इंटरनेशनल बॉर्डर मतलब किसी और एक कंट्री के साथ बॉर्डर शेयर करती है, बस, और कुछ नहीं है। एक इंटर, एक डोमेस्टिक बॉर्डर, एक इंटरनेशनल बॉर्डर। क्लास को पॉज करना है तो पॉज कर लेना, ठीक है, मैं मतलब आगे स्लाइड बढ़ा रहा हूँ पर आपको मिल जाएगी। तो सिर्फ उसका एक ही इंडियन स्टेट के साथ बॉर्डर है और एक इंटरनेशनल कंट्री के साथ बॉर्डर है। किस कंट्री, किस स्टेट की मैं बात कर रहा हूँ, कोशिश करना है अटेम्प्ट करने की। इससे आपकी मैप की नॉलेज बढ़ेगी, मैप की समझ बढ़ेगी, और एक जो आपको प्रैक्टिकल मैप आपके दिमाग में बनना चाहिए ना, हर एक मैप के क्वेश्चन आने के बाद वो मैप क्लियर होगा, ठीक है। चलो ठीक है, कोशिश करना अटेम्प्ट करने की। चलेंगे हम अपनी थर्ड न्यूज़ पे। National sports and adventure awards 2022, president Draupadi Murmu ji के द्वारा ये अवार्ड्स हमारी कंट्री के स्पोर्ट्स पर्सन को दिए गए। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपने सुनी होगी, table tennis legend Achanta Sharath Kamal, इनको दिया गया है major Dhyanchand Khel Ratna award, highest honour जो स्पोर्ट्स में हमारी कंट्री में दिया जाता है। इन्होंने जो पूरा करियर लगाया अपना इंडिया को रिप्रेजेंट करने में, रिसेंट कॉमनवेल्थ गेम्स में इन्होंने बहुत अच्छी पार्टिसिपेशन दिखाई, उसके बेसिस में इनको अवार्ड मिला। इसके अलावा द्रोणाचार्य अवार्ड, राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन प्रोत्साहन पुरस्कार, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी, तेनजिंग नोर्गे अवार्ड, ये सारे अवार्ड दिए गए। थोड़ा थोड़ा इन अवार्ड्स के बारे में जान लेते हैं। मेजर ध्यानचंद अवार्ड पहले हम बुलाते थे राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड, पर इस वाली गवर्नमेंट ने नाम चेंज कर दिया। उन्होंने सोचा कि ज़्यादा सेंस बनती है कि स्पोर्ट्स का जो सबसे बड़ा अवार्ड है वो एक बहुत बड़े स्पोर्ट्स पर्सन के नाम से दिया जाए, तो एक फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर के नाम से हटा के एक स्पोर्ट्स पर्सन का नाम मेजर ध्यानचंद जी का नाम डाल दिया गया। 25 लाख का कैश प्राइज, एक मेडल और एक यहाँ पर जो सर्टिफिकेट होता है। अर्जुन अवार्ड 1961 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा बनाया गया। स्पोर्ट्स में अगर कोई बहुत एक्सेप्शनल परफॉर्मेंस होती है तो ये अवार्ड दिया जाता है। 15 लाख का कैश प्राइज, एक ब्रॉन्ज स्टैचू ऑफ अर्जुना, ठीक है, और एक सर्टिफिकेट। द्रोणाचार्य अवार्ड, आपको पता है ये अवार्ड होता है गुरुज के लिए जो कोचेज हैं। 1985 गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा बनाया गया to recognise excellence in sports coaching, ठीक है, स्पोर्ट्स कोचिंग। अब देखो लिस्ट बहुत लंबी है कि किसको यहाँ पर अर्जुना मिला, द्रोणाचार्य मिला, इसलिए मैंने सारे नाम इंक्लूड नहीं किए। मैंने सोचा इससे अच्छा है कि आपको अवार्ड्स के बारे में बता देता हूँ। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी 1956-57 में बनाया गया। ये यूनिवर्सिटीज़ को मिलते हैं, तो जो यूनिवर्सिटी इंटर यूनिवर्सिटी कॉम्पिटिशन होते हैं उसके बेसिस पे यूनिवर्सिटी को दी जाती है, किसी एक स्पोर्ट्स पर्सन को दी जाती है। राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन प्रोत्साहन पुरस्कार 2009 में बनाया गया। It is given to corporate entities both in private and public sector, sports control boards, NGOs, तो जो हमारी कंट्री में स्पोर्ट्स को प्रमोट करें उनको ये अवार्ड दिया जाता है। Tenzing Norgay national adventure award, ये स्पोर्ट्स से थोड़ा अलग है, एडवेंचर अवार्ड, ठीक है। Recognize the achievement of persons in the field of adventure to encourage young people to develop the spirit of endurance, risk taking, जैसे माउंटेनिंग वगैरह होती है ना, उसमें ये अवार्ड दिया जाता है, ठीक है। एक माउंटेनर के नाम पे, तेनजिंग नोर्गे जी के नाम पे अवार्ड रखा गया। I hope ये सारे अवार्ड्स के बारे में आप थोड़ा थोड़ा जान पाए। I hope कभी आपको आंसर राइटिंग वगैरह में लिखना पड़ा इन अवार्ड्स के बारे में आप लिख पाओगे। यहाँ पर एक क्वेश्चन डिस्कस करें, उससे पहले चलते हैं अपनी सेकेंड न्यूज़। तो मैं जिस स्टेट के बारे में पूछ रहा था आप लोगों से, वो स्टेट सिक्किम तो नहीं हो सकती, क्योंकि सिक्किम का एक इंटरनेशनल बॉर्डर थोड़ी ना, सिक्किम के तो दो इंटरनेशनल बॉर्डर, ठीक है। तो सिक्किम का बॉर्डर कहाँ कहाँ है? चाइना के साथ है और भूटान के साथ है, वैसे तो यहाँ नेपाल के साथ भी है। सिक्किम के तो तीन इंटरनेशनल बॉर्डर हो गए और स्टेट बॉर्डर सिर्फ एक हुआ। पीयूष ने बिल्कुल सही अटेम्प्ट किया है मेघालय। अगर आप देखो मेघालय एक डोमेस्टिक बॉर्डर शेयर करती है असम के साथ, ठीक है, ये वाला, और एक ही इसका इंटरनेशनल बॉर्डर है बांग्लादेश के साथ। I hope, I hope हाँ मैं ठीक ही बोल रहा हूँ, हाँ ठीक बोल रहा हूँ, ठीक है। हाँ यहाँ पर तक असम है, तो सिर्फ बांग्लादेश और असम यही है मेघालय के border states and countries. I hope आपको ये चीज़ क्लियर हो कि सिक्किम इसका आंसर क्यों नहीं है और मेघालय इसका आंसर क्यों है। सिक्किम में तो नेपाल, भूटान और चाइना तीन तीन आ गए ना, और यहाँ पर चलो ठीक है, यहाँ वेस्ट बंगाल आया, तो डोमेस्टिक वाली चीज़ तो इसने सेटिस्फाई कर ली, पर मैंने ये भी तो बोला था कि इंटरनेशनल बॉर्डर भी एक होना चाहिए, वो नहीं कर पाया सेटिस्फाई, ठीक है। ठीक है, मैं यहाँ पर आपसे क्वेश्चन पूछूं, थर्ड न्यूज़ अवार्ड से जुड़ा हुआ क्वेश्चन पूछता हूँ। क्वेश्चन है कि कोई अवार्ड से जुड़ा हुआ ही क्वेश्चन पूछना है। क्वेश्चन है, अगर आप में से कोई ये बता सके रैमन मैगसेसे अवार्ड और पुलिट्जर प्राइज ये किन के द्वारा दिए जाते हैं, तो दो अलग अलग ऑर्गेनाइजेशन के नाम आएंगे, रैमन मैगसेसे और पुलिट्जर प्राइज। कोशिश करो, ऐसा सिमिलर सा क्वेश्चन थोड़े दिन पहले मैंने देखा, इसलिए मैंने आपसे पूछा, ठीक है। कोशिश करना अटेम्प्ट करने की, जितने भी लोग लाइव देख रहे हैं सब लोग कोशिश करो, ऐसे जो भी क्वेश्चन मैं आपसे पूछ रहा हूँ कोशिश तो करो उसको अटेम्प्ट करने की, सही गलत तो चलो बाद में देख लेंगे, ठीक है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने अनाउंस किया launch of first pilot for retail digital rupee. तो आपके मेरे जैसे हम जैसे जो लोग हैं, मतलब पब्लिक है, पब्लिक के लिए फाइनली ई रुपी को पायलट बेसिस पे, एक्सपेरिमेंटल बेसिस पे फर्स्ट ऑफ दिसंबर से शुरू कर दिया गया। कुछ ही शहरों में ई रुपी को भी शुरू किया गया, पूरे इंडिया में ई रुपी अवेलेबल नहीं है, ठीक है। इसको सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी, तो सीबीडीसी आप बहुत सुनोगे, CBDC central bank digital currency के नाम से भी बोला जा रहा है, तो या ई रुपी लिखेंगे या सीबीडीसी लिखेंगे, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ नवंबर को एक महीने पहले आरबीआई ने इसको लॉन्च किया था होलसेल के लिए, ठीक है, मतलब जो थोड़े बड़े बड़े प्लेयर्स होते हैं। अब इन्होंने रिटेल के लिए लॉन्च किया, तो ये आपको पता होना चाहिए, होलसेल के लिए पहले ही लॉन्च हो चुका था, रिटेल या पब्लिक के लिए अब लॉन्च हुआ है, ठीक है, ठीक है। First phase of the pilot project, इसमें असल में कुछ ही लोकेशंस पे कुछ ही बैंक्स को ये परमिशन दी जाएगी कि वो इस डिजिटल रुपी, इस नॉन फिजिकल रुपी को यहाँ पर यूज कर सकते हैं। तो ये शहर कौन से होंगे? मुंबई, न्यू दिल्ली, बेंगलुरु और भुवनेश्वर, ठीक है। और वहां पर भी हर बैंक के पास ये पावर नहीं होगी, reserve bank of India choose करेगा। अब सिंपली अगर मैं आपको बताऊं डिजिटल रुपी है क्या, आप ना कोशिश करो इसको पढ़ने की गूगल पे जाके, पर आपके मन में डाउट रह ही जाएगा कि समझ नहीं लगा क्यों बनाया डिजिटल रुपी। देखो, एक गैप था इंडिया में, क्रिप्टो करेंसीज का गैप, और आरबीआई चाहता था कि लोग क्रिप्टो करेंसी में बहुत ज्यादा इन्वॉल्व ना हो। उस गैप को भरने की कोशिश करी आरबीआई ने इस ई रुपी के साथ। मान लो मैं अपने किसी दोस्त को गूगल पे करता हूँ, ठीक है, कुछ पैसा गूगल पे किया पाँच सौ रुपये, तो पाँच सौ रुपये मैंने अपने अकाउंट से अपने दोस्त के अकाउंट में भेज दिया, ठीक है, अकाउंट टू। अब देखो ये जो पाँच सौ रुपये हम लोग डिजिटली एक दूसरे को भेजते थे ना, ये ई रूपी का एग्जाम्पल नहीं है। इस केस में ये जो पाँच सौ रुपये मेरे अकाउंट में पड़े थे, मैंने किसी और को भेज दिए, उसके अकाउंट में चले गए, इस पाँच सौ रुपये के इक्विवेलेंट सरकार ने करेंसी प्रिंट कहीं ना कहीं करी है, ठीक है, आप इस चीज़ को समझ रहे हो। अभी आपके अकाउंट में जो दिखाता है ना, जब आप चेक करते हो बैलेंस जितना भी दिखाता है, पाँच हज़ार, दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, वो करेंसी चलो आपके अकाउंट में तो वो दिखाता है कि सब कुछ डिजिटली, पर वो करेंसी सरकार के द्वारा प्रिंट की गई थी। आज तक हमारे ऐसे ही चलता रहा, जो भी हम करेंसी यूज करते हैं उतनी प्रिंटेड है, कहीं ना कहीं पड़ी है वो। ई रूपी प्रिंटेड नहीं है, ये डिजिटल फॉर्म में है, ठीक है, ये डिजिटल वॉलेट में होगा। ये इसके लिए सरकार ने अलग से कुछ प्रिंट नहीं किया। ये सबसे बड़ी चीज़ है जो आप समझ सकते हो ई रूपी के बारे में। अ, जैसे मान लो आप एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो, ठीक है, और आपको बताया जाता है आपकी कंपनी की तरफ से कि आ, आप एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो न्यू दिल्ली में, तो आपको ये बताया जाता है कि सरकार हमको ऑप्शन दे रही है, अब हमारे पास पावर है, हम ई रूपी भी यूज़ कर सकते हैं। तो आप कह सकते हो अपने एम्प्लॉयर को, सरकार जो भी गवर्नमेंट बॉडी के लिए आप काम करते हो, कि मुझे आधी सैलरी, मान लो आपकी सैलरी बीस हज़ार है, आप कह सकते हो दस हज़ार तो जैसे अब तक भेजते थे ऑनलाइन ट्रांसफर करते रहे वो कर दो, बाकी के दस हज़ार मुझे ई रूपी देना जो मेरे ई रूपी वॉलेट में आ जाएंगे। अब जो आपको पहले दस हज़ार रुपये आए जो आज तक आते थे, उसके लिए तो कहीं ना कहीं इंडियन करेंसी प्रिंटेड सरकार ने रखी हुई है, पर ये जो दूसरे दस हज़ार आएंगे इसके लिए कोई भी प्रिंटेड करेंसी कहीं नहीं पड़ी है, ये सब कुछ वर्चुअल है, ठीक है। अब इससे देखो कुछ ना कुछ ई रूपी की फॉर्म क्रिप्टो करेंसी जैसी तो है, क्योंकि क्रिप्टो करेंसी को भी बैक करने के लिए कोई कोई फिजिकल करेंसी प्रिंट नहीं की जाती। पर एक बहुत बड़ा डिफरेंस ये हो जाएगा, जो अब तक हम क्रिप्टो करेंसीज देखते रहे बिटकॉइन वगैरह, कि उसको कोई रेगुलेट नहीं करता, पर यहाँ रेगुलेशन के लिए आरबीआई बैठा है। अब ये नुकसान है फायदा है वो डिपेंड करता है। फायदा ये है, जैसे बहुत सारे लोगों का बिटकॉइन डूब गया, उसका सब कुछ खत्म हो गया, तो किसी ने उनके पैसे वापस नहीं किए, पर अगर आपके ई रूपी में कोई भी दिक्कत आई तो जैसे आपके नोट पे लिखा हुआ ना कि I promise to pay the sum of, ऐसे ही ई रूपी में भी लिखा होगा, मतलब ई रूपी में भी आपके पास गवर्नमेंट की एश्योरेंस है, आरबीआई की एश्योरेंस कि आपका पैसा कहीं नहीं जा सकता, ठीक है। पर नुकसान कई लोगों को क्या लगेगा, बिटकॉइन में किसी को आपने पैसे भेजने और आप नहीं चाहते कि इसके बारे में किसी को भी पता लगे, आपने सीक्रेटली पैसे भेजने बिटकॉइन में भेज सकते थे, ई रूपी में नहीं भेज पाओगे, ठीक है। I hope मैंने कोशिश करी जितना ईजी कर सकता था आपको समझाने के लिए, समझाऊं क्या है ये ई रूपी। अभी तक इसके ऊपर देखो, अभी तो बहुत सारा डाटा गवर्नमेंट ने रिलीज भी नहीं किया कि क्या इंटेंशंस है, तो जितना भी डाटा था उसके बेसिस मैंने आपको समझाने की कोशिश करी। तो ये जो ई रूपी है इसको डिजिटल फॉर्म ऑफ करेंसी की तरह इशू किया जा रहा है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। ये कंसिडर किया जाएगा as a medium of payment and legal tender, तो ये लीगल टेंडर होगा, ठीक है, जैसे बाकी नोट्स हमारे लीगल टेंडर होते हैं, ठीक है। सिटीजन्स, गवर्नमेंट बॉडीज, एंटरप्राइज सब इसको लीगल बॉन्ड की तरह ही हैंडल करेंगे। और कोई हम पहले नहीं है दुनिया में जो एक डिजिटल करेंसी लेके आए। ऑलमोस्ट दुनिया की आधी से ज़्यादा कंट्रीज ये कर चुकी हैं, ठीक है। अब किसी ने इसको अलग तरीके से किया, किसी ने अलग रेगुलेशन के साथ किया, हमने जैसे किया मैंने आपको समझा दिया। तो आप देख सकते हो news article, RBI to launch India's first pilot, अभी भी एक्सपेरिमेंटल बेसिस पे क्योंकि पूरी कंट्री में नहीं आया, first pilot for retail digital currency e rupee on first of December. I hope आप इसको थोड़ा बहुत समझ पाए, आई होप आपको चीज़ें क्लियर हो पाई। चलते हैं अपनी थर्ड न्यूज़ के क्वेश्चन पे। तो जो तो होता है रेमन मैगसेसे अवार्ड, ठीक है, अब किसी ने अटेम्प्ट ही नहीं किया, ठीक है। रेमन मैगसेसे अवार्ड तो ठीक है, बिल्कुल प्रियंका बता रहे हैं, फिलीपींस की सरकार के द्वारा दिया जाता है, उनके फॉर्मर प्रेसिडेंट के नाम पे है ये अवार्ड रेमन मैगसेसे। जो पुलिट्जर प्राइज है ये दिया जाता है यूएसए की कोलंबिया यूनिवर्सिटी है ना, वो इसको मैनेज करती है, वो डिसाइड करते हैं किनको देना है उन्होंने पुलिट्जर प्राइज, ठीक है। समझे कि नहीं समझे? चलो ठीक है। यहाँ पर आपसे थोड़ा एक क्वेश्चन पूछता हूँ ई रुपी के बारे में या फिर कुछ क्रिप्टो करेंसी के बारे में, ठीक है। अ, चलो आपसे एक सवाल पूछता हूँ। अगर मेरे पास एक बिटकॉइन है, ठीक है, एक बिटकॉइन है और इसके बारे में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को पता लग जाता है, तो क्या ये लीगल है या इलीगल है? मैंने जानबूझ के आपको थोड़ी लिमिटेड सी इंफॉर्मेशन दी है, ठीक है, कुछ कुछ टर्म्स क्लियर नहीं करी, पर आपसे क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का एक आंसर दिया जा सकता है, इतनी इंफॉर्मेशन पे बिल्कुल दिया जा सकता है। अगर मेरे पास एक बिटकॉइन है और सरकार को उस बिटकॉइन के बारे में पता लग जाता है, अब उसके बाद क्या होगा वो छोड़ दो, आप बस ये बताओ कि क्या ये लीगल हुआ कि मेरे पास बिटकॉइन जो है वो मेरे लिए लीगल है या इलीगल है, ठीक है। कोशिश करना है इसको आंसर करने की। आज की लास्ट न्यूज़, ये भी थोड़ी इकोनॉमिक्स, देखो इकोनॉमिक्स और फाइनेंस में जब न्यूज़ आती है ना, पूरा जोर लगता है उसको समझाने में, और फिर भी वो कभी भी पूरी नहीं समझी जा पाती, क्योंकि आपको समझना पड़ेगा। जैसे अब ई रुपी है, कितना टाइम लगा सरकार को सिर्फ ई रुपी को एक पायलट प्रोजेक्ट पे लाने में। तो इकोनॉमिक्स ना बहुत कॉम्प्लिकेटेड होती है, पर जब आप उसके बेसिक्स समझने शुरू करते हो ना, ये क्यों आएगा, ये क्यों आएगा, फिर वो बहुत ईजी होने लग जाती है, ठीक है। आई होप आप इस चीज़ को समझ पाए। रिसेंटली एमओएस या फिर MOSPI, minister of, ministry of statistics and programme implementation, वो आपने एनएसओ के बारे में सुना होगा, नेशनल स्टैटिस्टिक्स ऑफिस, वो इसी मिनिस्ट्री के अंदर काम करता है। Ministry of statistics and programme implementation ने रिलीज किया इंडिया का जीडीपी, सिंपली जीडीपी ग्रोथ आई है क्वार्टर टू की। जैसे आपको पता है हम पूरे साल की जीडीपी ग्रोथ भी निकाल लेते हैं और एक एक क्वार्टर की भी निकालते रहते हैं। Quarter two of the financial year 2022-23, तो क्वार्टर टू क्या होता है, किसी भी फाइनेंशियल ईयर का क्वार्टर वन होता है अप्रैल मई जून, क्वार्टर टू होता है जुलाई अगस्त, सॉरी अप्रैल मई जून, जुलाई अगस्त सितंबर, अक्टूबर नवंबर दिसंबर, जनवरी फरवरी मार्च, ठीक है। तो फाइनेंशियल ईयर 22-23 का जो क्वार्टर टू था जुलाई अगस्त सितंबर, इसको हमने कंपेयर किया।
जु, जुलाई अगस्त सितंबर फाइनेंशियल ईयर 2021-22 से, तो पिछले साल के क्वार्टर टू से कंपेयर किया तो जीडीपी ग्रोथ निकली, हम पिछले साल से थोड़ा हमने अपने आप को बढ़ा लिया, ठीक है। कितनी ग्रोथ थी? ग्रोथ थी यहाँ पर 6.3% की। आप सोच सकते हो कि कुछ टाइम पहले तक तो बहुत ग्रोथ आ रही थी, कभी 9 कभी 10, अभी ये कम क्यों होगी? कम वही होगी ना कि कोविड की वजह से बहुत बुरा हाल हो गया था हमारी इकॉनमी का। फिर हमने चीज़ें नॉर्मलाइज करनी शुरू करी, तो जब हम नॉर्मलाइज करे थे उस फेज में बहुत ही ग्रोथ दिख रही थी, पर वो ग्रोथ इसलिए दिख रही थी क्योंकि हम बिल्कुल नीचे गिर गए थे, वहां से उठ रहे थे। इसको पुराने से कंपेयर करो जहां से हमने शुरू किया था अपनी इकोनॉमी को, तो आप अभी ऑलमोस्ट वहीं पहुंचे हो। अब ये जो हो रहा था ना कि हम बिल्कुल नीचे से ऊपर आने की कोशिश करते हैं, अब हम ऊपर आ चुके हैं, नॉर्मलाइज काफी चीजें कर चुके हैं, इसलिए ये ग्रोथ इतनी बड़ी नहीं दिख रही, ठीक है। ठीक है, तो सिक्स पॉइंट, वैसे सिक्स पॉइंट थ्री परसेंट भी इस टाइम से अभी जो दुनिया में चला उसके हिसाब से तो बहुत बढ़ गया, ठीक है। अब देखो आप ना दो तरह की ग्रोथ्स पढ़ोगे, अगर आप कोई ऐसा डॉक्यूमेंट पढ़ो ना जो स्पेसिफिकली एक इकोनॉमिस्ट ने, एक इकोनॉमिस्ट ने रेडी किया, तो वो दो तरह की ग्रोथ बताता है, जीडीपी और जीवीए। मैं आपको दोनों समझाऊंगा, बस अभी के लिए जीवीए को थोड़ा इग्नोर करो, ये लास्ट में समझाता हूँ जीवीए। अभी जीडीपी पे फोकस करो। ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट कितना था? 6.3% इन क्वार्टर टू, जीवीए कितना था? 5.6%। अभी इतना याद कर लो बस, ठीक है, बाकी बाद में देखेंगे जीवीए को, जीडीपी पे ध्यान देते हैं। India remain the fastest growing major economy. देखो हो सकता है दुनिया में कोई कंट्री की ग्रोथ 12% थी, पर आप देखना वो कंट्री बहुत छोटी सी होगी, इकोनॉमी उसकी बहुत छोटी होगी, तो वो कई बार 12% भी चले जाते हैं, माइनस बारह भी हो जाते हैं। आपको अगर इंडिया को कंपेयर करना है तो बड़ी इकोनॉमी से कंपेयर करो, यूएस, चाइना, इन सबसे, तो उनसे तो हमने सबसे अच्छा ही किया। मेजर इकोनॉमीज में सबसे ज़्यादा ग्रोथ हमारी थी, ठीक है। चाइना की ग्रोथ आप देख सकते हो 3.9% थी, ठीक है, यूएसए की भी कम थी, ठीक है। जीडीपी क्या होता है? तो जैसे मान लो पिछले फाइनेंशियल ईयर का जो क्वार्टर टू था, मतलब वो बना अप्रैल में, जुलाई अगस्त सितंबर, तो मान लो उसमें अगर हमने 100 रुपए का गुड्स और सर्विसेज तैयार किया पूरी कंट्री ने मिलकर, इस बार हमने कर दिया 106.3 रुपीस का। तो पिछली बार अगर हमने 100 रुपए के गुड्स और सर्विसेज रेडी किए आ, इंडिया के बॉर्डर्स के अंदर रह के, इस बार 106.3 के कर दिए, तो ये ग्रोथ कितनी हुई? 6.3% की। ये समझाने का बड़ा आसान सा तरीका होता है। वैसे हम 100 रुपए की चीज़ें रेडी नहीं करते, हम ट्रिलियंस में जाते हैं, क्योंकि इंडिया की पॉपुलेशन बढ़ रही है, तो हर साल देखो हर बार ग्रोथ होने का मतलब है आपने पिछले साल से ज़्यादा सामान बना दिया, ज़्यादा क्वांटिटी में भी बनाया, ज़्यादा अमाउंट में भी बना दिया, ठीक है, ठीक है। अब ना सबसे पहले तो आपको जीडीपी थोड़ा, वैसे तो आपको समझ में लगती है जीडीपी, पर थोड़ा अच्छे से समझाता हूँ। जीडीपी ना चार चीज़ों पे डिपेंडेंट है। All the money Indians spent for their private consumption, ठीक है। तो जीडीपी के ना एक फॉर्मूला भी होता है सी प्लस डी इस तरह से, पर आप चलो ये चीज़ समझो।
हम लोग जो खर्चा करते हैं वो जीडीपी का पहला component. All the money the government spend, सरकारी खर्चा जीडीपी का दूसरा component. All the money spent towards investment, तीसरी चीज जीडीपी में होती है इन्वेस्टमेंट कितनी की जा रही है। तो अगर आप लोगों ने खर्चा कम कर दिया पब्लिक ने, जीडीपी गिर जाएगी। सरकार ने खर्चा कम कर दिया, जीडीपी गिर जाएगी। इन्वेस्टमेंट कम होगी इंडिया में तो भी जीडीपी गिर जाएगी। और फाइनल होता है नेट इफेक्ट ऑफ एक्सपोर्ट्स, हम बाहर बेच कितना, देखो आप दुनिया से ज्यादा मंगवाओगे और दुनिया को बेचोगे कम तो भी आपकी जीडीपी कम हो जाएगी, क्योंकि आप मंगवा ज्यादा रहे हो, बेच कम रहे हो, ठीक है। तो जीडीपी के जो चार मेजर साइंस होते हैं, private consumption, government spending, investment और नेट एक्सपोर्ट। अगर ये सारे ऊपर चले गए, लोग भी खर्चा कर रहे हैं, सरकार भी खर्चा कर रही है, कंट्री में इन्वेस्टमेंट भी आ रही है, हम एक्सपोर्ट भी बहुत कर रहे हैं, हमारी जीडीपी हमेशा ऊपर रहेगी। कोविड में क्या हुआ था, प्राइवेट कंजम्पशन नीचे आ गई, लोग खर्चा नहीं कर रहे थे, इन्वेस्टमेंट नीचे आ गई। फिर क्या किया सरकार ने, सरकार ने चीजें अपने हाथ में ली और गवर्नमेंट स्पेंडिंग बहुत बढ़ा दी। अब चीजें थोड़ी बहुत नॉर्मलाइज हो गई हैं, गवर्नमेंट स्पेंडिंग कम हो चुकी है, प्राइवेट कंजम्पशन ठीक ठाक है, इन्वेस्टमेंट ठीक ठाक है और नेट एक्सपोर्ट भी ठीक ठाक है, इसलिए आपको जीडीपी की ग्रोथ भी ठीक ठाक से मिल जाएगी, ठीक है। तो कैलकुलेशन ऑफ जीडीपी कैसे की जाती है, private consumption plus gross investment plus government investment plus government spending plus import export minus import. देखो आपने सौ रुपए की चीजें बाहर से मंगवा ली और सिर्फ अस्सी रुपए का सामान दुनिया को बेचा, तो आप यहां पर नेगेटिव में चले जाओगे, आप जीडीपी में कंट्रीब्यूट नहीं कर रहे, आप जीडीपी को डुबा रहे हो। अगर आपने ज्यादा सामान दुनिया से खरीद लिया, बेचा दुनिया को कम, ठीक है। आई होप आप थोड़ा बहुत यहां पर समझ पाए। तो इसको एक मान लो, इसको दो मान लो, इस सारे को तीन मानो, ये पूरा एक है, गवर्नमेंट इन्वेस्टमेंट, गवर्नमेंट स्पेंडिंग, और ये चार, ये चार चीजों से बनती है जीडीपी। इसको याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है। अब जीवीए, जीवीए क्या होता है, ग्रॉस वैल्यू एडेड। जीवीए ना देखो, जीडीपी दिखाता है हम लोग कितना खरीद रहे हैं, हम लोग क्या सामान खरीद रहे हैं, मार्केट में कितनी कंजम्पशन है। जीवीए दिखाता है जो मार्केट में सामान भेज रहे हैं वो कितना ग्रो कर रहे हैं, वो कितना सामान भेज रहे हैं। तो जीवीए कैसे कैलकुलेट होता है, जीडीपी, सॉरी जीडीपी को जीवीए से अगर कैलकुलेट करना हो तो कैसे कैलकुलेट करते हैं, GDP equals to GVA plus taxes earned by the government minus subsidies provided by the government. जैसे अब ये ना थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो गया, अगर आप यहां तक समझ गए ना, यहां तक समझ गए तो छोड़ दो जीवीए को, जीवीए आपको किसी और दिन समझा दूंगा, पर यहां तक ये चीज में कोई डाउट ना रखना। जीडीपी के चार फैक्टर जिससे जीडीपी को कैलकुलेट किया जाता है, हमारा खर्चा नहीं, आ, हाँ, हमारी कंजम्पशन, सरकार का खर्चा, इन्वेस्टमेंट और नेट एक्सपोर्ट, ठीक है। आई होप थोड़ा सा ज्यादा आज इकोनॉमी का हो गया, पर आई होप आपको ये चीजें समझ में लगी, ठीक है। मैंने आपसे जो क्वेश्चन पूछा था कि अगर मेरे पास बिटकॉइन है और सरकार को उसके बारे में पता लग गया, देखो ये बिल्कुल भी इलीगल नहीं है, लीगल है। इतने सारे प्लेटफॉर्म्स तो बेच ही रहे हैं इंडिया में। हाँ ये चीज़ है, सरकार ने बिटकॉइन वगैरह इंडिया में यूज करना मुश्किल किया हुआ था, पर इलीगल बिल्कुल नहीं था, ये आपको मैं साफ साफ बता दूं, ठीक है।
बिल्कुल। और आज का लास्ट क्वेश्चन, अब यहाँ पर आपसे कुछ कॉम्प्लिकेटेड तो इतना हो ही गया है। अ, चलो आपसे एक चीज़ पूछता हूँ। अ, अगर एक इंसान है, एक मछुआरा है, वो इंडिया की कोस्ट से बाहर निकल गया और वो इंटरनेशनल वाटर्स में चला गया और वहाँ जाके उसने मछली खरीद, सॉरी मछली, अ, पकड़ ली उसने, ठीक है, तो वो जो मछली है वो दुनिया की किस कंट्री की जीडीपी में कैलकुलेट की जाएगी? बहुत ईजी क्वेश्चन है, अगर आप इसको समझ पाए, ठीक है, आप अगर इमेजिन कर पाए कि वो मछुआरा मछली पकड़ने के बाद क्या करेगा तो आप समझ जाओगे कि वो कहाँ दुनिया की किस जीडीपी में कैलकुलेट होगी। तो एक इंडियन मछुआरा निकला, इंडियन वाटर्स को क्रॉस कर गया, कंटेजियस जोन को क्रॉस कर गया, इकोनॉमिक जोन को क्रॉस कर गया, ठीक है, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन को भी क्रॉस कर गया, इंटरनेशनल वाटर में चला गया, वहाँ जाके मछली पकड़ के पकड़ ली उसने, तो वो मछली भी एक तरह से एक गुड ही है, ठीक है। तो वो दुनिया की किस कंट्री की जीडीपी में कैलकुलेट होगी, कोशिश करो। इसके साथ आज की क्लास में जितने क्वेश्चन, जितने न्यूज, जितने टॉपिक स्टूडेंट्स मुझे कवर करने थे मैंने कवर कर लिया। आई होप ये क्लास आपके लिए यूजफुल थी, आपने कुछ नया सीखा। स्टूडेंट्स अगर आपको ये क्लास अच्छी लगी, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, इस वीडियो को लाइक कर सकते हो, इसको शेयर कर सकते हो। हम मिलेंगे अपनी, अ, कल शाम, हाँ कल शाम की क्लास में मिलते हैं। तब तक के लिए thank you, have a very successful day. Last जो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा उसका मैं वेट कर रहा हूँ कि आप लोग अटेम्प्ट करोगे, कोशिश करो। देखो नहीं नहीं वर्ल्ड जीडीपी में नहीं, देखो वो मछुआरा चला तो गया इंटरनेशनल बॉर्डर से, वापस तो उसने इंडिया ही आना है ना, समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? वापस जब उसने इंडिया आना तो इंडिया की जीडीपी में जाएगा, वहाँ थोड़ा ना वो कहीं पानी में मछली बेचने बैठेगा। हाँ अगर उसको वहाँ एक और मछुआरा मिला और उसने बोला कि चलिए मछली मुझे दे दे, वो पैसे ले ले, वो फिर एक बड़ी कॉम्प्लिकेटेड चीज़ होगी। पर जब वो मछली पकड़ने जहाँ भी जाए वापस तो उसने इंडिया के मार्केट में आना है, तो सब कुछ इंडिया में काउंट होगा। आई होप आप इस चीज़ को समझ पाए। मिलते हैं स्टूडेंट्स कल शाम की क्लास के अंदर। चलो आपको कल तक के लिए क्वेश्चन देता हूँ। इंडिया से एक फ्लाइट उड़ी, अभी वो फ्लाइट स्पेस में है, मतलब स्पेस मतलब, अ, उड़ गया, ठीक है, हवा में। वो फ्लाइट अभी ओशन के ऊपर जा चुकी है, ओशन तो इंटरनेशनल वाटर्स है, और उस फ्लाइट में एयर होस्टेस ने एक बिस्किट का पैकेट एक इंसान को बेचा। इंसान ने अपना क्रेडिट कार्ड नहीं कैश दिया, सौ रुपये दिए और वो बिस्किट का पैकेट खरीद लिया। तो वो बिस्किट का पैकेट जो बिक-, बिका है वो किस कंट्री की जीडीपी में कैलकुलेट होगा? तो वो फ्लाइट यहाँ से यूएसए जा रही है, अभी वो ओशन के ऊपर है, तो ओशन इंटरनेशनल टेरिटरी है। ये अगर आप कल तक ढूंढ के ला पाए ना तो आप सब कुछ समझ आओगे, ठीक है। मिलते हैं स्टूडेंट्स कल शाम की क्लास के अंदर, तब तक thank you and have a very successful day. Thank you students, thank you.